रांची से पाँच बार सांसद रहे रामटहल चौधरी का बीजेपी ने टिकट काट दिया और इनकी जगह संजय सेठ को बीजेपी ने यहाँ से अपना प्रत्याशी बनाया है। जाहिर सी बात है, ऐसे में चौधरी जी नाराज हैं और उनका साथ देने वाले कार्यकर्ता भी मर्माहत है, जिन्होंने दिन रात पार्टी की सेवा की और अब चौधरी जी ने निर्दलीय चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया है। क्या आपको अगर मनाने की कोशिश की जाती है, जैसा कि बीजेपी की ओर से कहा जा रहा है, तो आप अपना फैसला, अपने फैसले पर पुनर्विचार कर सकते हैं?
देखिए, पुनः विचार करने का सवाल नहीं। जिस दिन हमको कहा गया कि आप लिख के दे दीजिए चुनाव नहीं लड़ेंगे, उसी दिन हमने फैसला कर लिया कि हमको उसी ने उसके बाद से जनता को मालूम हुआ और आम मतदाता और जनता का ये आवाज़ है कि आपको चुनाव लड़ना है। हम बीजेपी को नहीं जानते हैं, रामटहल चौधरी को जानते हैं। तो इस उसी दबाव पर हमने निर्णय लिया और आज एक सप्ताह से मैं ही बात कर रहा हूँ कि मैं चुनाव निर्दलीय लड़ूँगा। और जो चीज़ रामटहल चौधरी सोच लेता है वो पीछे नहीं हटता है। और मनाने की बात तो छोड़ दीजिए, भगवान भी ऊपर से आएँगे और कहेंगे कि चौधरी जी आप चुनाव मत लड़िए तो ही मैं लड़ूँगा।
जी। संजय सेठ में ऐसी कौन सी क्वालिटी पार्टी ने देखी कि पार्टी ने उनको टिकट दिया? आपके जैसे वरिष्ठ नेता, जो कद्दावर नेता और राज्य के, रांची ही नहीं बल्कि पूरे राज्य में जिन्हें जनता अपना नेता मानती है, उनके जगह उनको तरजीह दी गई।
देखिए, संजय सेठ भी पुराने कार्यकर्ता हैं, हम लोग साथ भी काम किए हैं, मगर उनके बाद से लगा कि वो भी दुखी हैं कि आपके साथ ऐसा हुआ। मगर अब जो लोग किस समीकरण का किस आधार पर क्या सोच के दिए हैं, जो टिकट दिए हैं वही बता सकते हैं। मैं इसके बारे में कोई टिप्पणी नहीं करना चाहता हूँ। भाजपा का निर्णय है, निर्णय है, उसमें हमको टिप्पणी करने नहीं करने इसको मतलब नहीं।
जी।
भी काम से आता है मैं करता हूँ, पूछता हूँ, उसी का वजह है। भाजपा वाले समझते हैं कि ये सारा भाजपा का गढ़ हो गया, चौधरी जीते हैं मतलब गढ़ हो गया, तो गलत फहमी में है। 75 परसेंट रामटहल चौधरी से सीधे जुड़े हुए लोग हैं और 25 परसेंट बीजेपी के लोग होंगे, ऐसा है। तो गलत फहमी में है। और तो सामने आ, परिणाम आपको देखने को मिलेगा कि भाजपा के गढ़ है कि रामटहल चौधरी का गढ़ है।
जी, आप सीधे और सरल और सहज हैं, आम जनता बड़ी आसानी से आप तक पहुंच पाती है, यह भी आपके व्यक्तित्व का एक पहलू है। बहरहाल आप क्या देख रहे हैं, क्या यहाँ मुकाबला त्रिकोणीय होगा या फिर सीधे सीधे आप में और सुबोधकांत के बीच में मुकाबला होगा?
देखिए, ये तो चुनाव जब शुरुआत हो जाएगा, उतरेंगे सब लोग चुनाव में, तब थोड़ा क्लियर होगा।
अभी
हाँ, अभी कुछ बोलना उचित नहीं है, समय बताएगा क्या होता है।
तो चौधरी जी पूरी तरह से कॉन्फिडेंट हैं और इन्होंने स्पष्ट रूप से ऐलान कर दिया है कि चाहे जो कुछ हो जाए वे चुनाव लड़ेंगे, निर्दलीय ही चुनाव लड़ेंगे और हर हाल में जीत हासिल करेंगे। और इनका आत्मविश्वास भी यह बता रहा है कि चौधरी जी ने काफ़ी मेहनत किया है, क्षेत्र में काफ़ी अपनी पहचान बनाई है और पिछले एक सप्ताह से वे लगातार क्षेत्र का दौरा पर निकल रहे हैं, जनता से संपर्क साध रहे हैं। ऐसे में चौधरी जी ने एक नया मुकाबला यहाँ पर खड़ा कर दिया है जो देखना बेहद दिलचस्प होगा। कैमरा पर्सन संजय के साथ आकाश भार्गव, News11 रांची।